चलिए मुकाबला यहाँ पर तक्ष्वी क्रिकेडर्स और स्यूलेम उनाइटेड के बेच में टॉस जीता है स्यूलेम उनाइटेड टेम दे और पहले बल्ले बाज़ी करने का फैसला किया है गेन बाज़ी के लिए साही राज एगेन बाज स्ट्राइक पर बल्ले बाज अश्वीन पहली गेन रिवास अटेम लेकन पॉइंट पर किलाड़ी अलकिसी मिस्पेल्डिंग होई वहाँ पर गेन लगबग निकल रही एपॉइंट की सिमाक्षेत्र से बाहर चार रन के लिए जापर कोई रन नहीं था वहाँ पर ये निकली बाउंडरी ये चार रन के साथ शुरुवाद यहाँ पर होती हुई अश्वीन स्टाइक साहिराज बोलर राजु दभूलकर आईये प्लीज आपकी जरुरुवाद है साहिराज ओ ये अच्छी गेन फिरेक बार वही साइस तो केलने की कोशिश कर रहे थे लेकिन इस बार तेज रप्तार वाली गेन ना स्ट्राइक इंपराई प्रजोथ शीवलिम इनाइटेट पहले बल्ली बाद दी कर रहे है ओ इस बार लेक्ष्टम से बार अमपार का इशार वाइड का आता हुआ अतिरिक्त सिंगल और इस अतिरिक्त सिंगल के साथ टोटल जो के आगे बढ़ता हुआ पांच रन अमारे करीबी दोस्त कुमार भी इस टेम में मौजुद है देखिए का खड़े है अलजारी जोजेफ के याद आगई हमे शॉट गेन इस बार एक तगरा श्टोक गेन निकलिस सिमारेका के बाहर छे रन के लिए इस बल्ले बाच को देखिए आपको सनम या सालगाउ करकी हिसके इनका चलने क श्टाइल के के इनका खड़ा रहने का स्टाइल देखिए आपको दिकास थोड़ा सा अनमान होगा इसका अम सालगाउ कर देशा है दिकाई देते वे चे रन निकला ठेन के साथ सथ टोटल पहुंचा गयार आपर होंपा ओम वारियर्स पालीम टीम कर पा संपर्ग करे ओम औरियर्स पालिम पुल्टास गेट इस बार खेल दिया मिड़ विकेट के दिशा में किलाडी वापर आते गेन को फिल्ड करते एक रन तो जरूर निकलीगा सिंगल के उपर इस अंतुष्टी सिंगल के साथ साथ टोटल जोकी आगे भड़ता हुआ अब बारा रन पाइला यह ओर है बारा रन अब तक बन चुक है प्रजोट स्ट्राइक पर ओ यह अच्छी गेन और उत्ति शांदर विकेट के बले के अंद्रों ने किदा रहका लेगे विकेट के पास से गुज़र रही थी गेन बहुती शांदर फिल्डिग वापर देखने को मिले अगे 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 पहरा रन टोटल स्कोर बोड पर बगर किसी नुकसार पर गेन बाज में पहला ओवर डाला साही राज अब दूसरा ओवर डालने के लिए गेन बाज निती नहीं गेन बाज दूसरा ओड डालने के लिए साबदा करके स्ट्राइक पर अश्वीट जिनके बल्ले से एक चक्का एक चौका पाइंट पर अलकिसी मिस्पिल्डिंग उसके उपर ओपर चौका निकला था और वाही से रन की रफ्तार बढ़ चुके है बारा रन पहले निकले है यह दूसरा ओर है और निती निये गिनबाज गिनबाज जेके मोरचे पर अश्वीट स्टाइकेड पर ओ अच्छी गेन परिवर्तन के ताउर के उपर ब्लॉकल में डाली वरती और कर लेंग की गेन पुरी तरसे बीट हो गई बल्ले बाट बाकी का काम पुरा कर दिया विकेट के बाग यापिट है आपर बहुती शांदर विकेट के बिक विकेट के पेचे निबार रहा है फिर एक बार दोट डिवरी दो गेंदे डॉट निकली बहुती शांदर गेन बाजी दूसरा ओर है प्रकति पर पहले ओर में निकले बारा और इस ओर के यह दो गेंदे डॉट निकली है गोवा पोलीस तीसरी सेमी फाइनलिस्ट हमें मिल चुकी है ओ फिर एक बार और एक गेन आख मुंद कर बड़ा शॉट लगाने की कोशिश करी गेंदर बले का कोई संपर्क नहीं और एक डॉट गेन निकलते हुए बहुती शांदार गेंबाजी नितिन द्वारा सही लाइन के साथ गेनबाजी कर रहे है जानते है बल्ले बाज किया हाँ खेलने के कोशिश कर रहा है उनसे दूर गेनबाजी करने की कोशिश करते हुए नजर आ रहे है यह तिन यह गिन बाज है ओ इस बार यार कर लें कि गेंडिच दुरुप से अश्वीन जो कि उनके बल्ले से चायद नहीं लेक बाइच का इशारा अमपार का आता हुआ लेक बाइच के साथ टोटल आगे बढ़ता हुआ तेरा रन कापी देर के बाद यह तिन के अब तक की शांदार गिन बाजी अपने टीम के लिए बहुत ही शांदार गिन बाजी यह तिन दौरा अब तक चार गिन दे समापत हो चुके है इसो अट्टी ओवर की सिर्फ एक रन पर साब्दा करेंगे यह तिन के अगली गेन का यह तिन यह तिन अग्रश्ट अज्ट अगें लिक्स्टम से बाहर वाइड का इशारा आतावा अंपायर का अठरिक ता और एक सिंगल अठरिक तो सिंगल के साथ चौदा रन पर पहुंचाए टोटल अक्षिवे अग्षिव स्क्राइब कर रहे हैं और इस बार सी दिवाले के साथ के ला कुमार वापर नजर आते हुए गैन को जब तक फिल्ड करते एक सिंगल निकला सिंगल के साथ टोटल आगे बढ़ता हुआ पंद्रा रन पर तॉसित कर वहले बले बाजी करने का फैसला सिवली इनाइटेट टीम क और यह प्रारब बिक जोडी मैदार पर पहले और में शांदार बाहरा रहे हैं लेकिन यह दो यह दूसरा और अच्छा कमबेक यह तिन का इस बार खोद कर निकाले हुए गैन पाइंडर गली के बीच में से डीप थर्ड बैन के दिशा में गैन को फिल्ड किया जाता एक र सम आपता टोटल सोलारं स्कोर वोर्ड पर बगर किस दुक्साथ पर गैन बाजी में पहला बदलाव और सीध वेरने कर एक इन बाजी के मौर से बढ़ एक तेज तर्रार गिन बाज अस्तोरा से भिलांग करने वाला मैंप्राप अस्तोरा और इस मजदार पर अब साब्दा करेंगे आश्विन उनकी गेन का एक चक्का एक चोका लेकिन दूसरे और में बेटर इन वाफ से बेटर इन तक्षविशा आज टीम का ओ इस बार एक रस दलाइट थोड़ा सा बला तिर्चा करकर खेलने के कोशिश गेन निकली विकेट के परके आथ में बगर किसी नुक्सान पर अच्छी गिन बाजी सीद्वेर ने करकी इस बार उटा कर कहला है हुआ में जरूर खिलाड़ी पीचा किया जा रहा है गेन कवर पॉइंट बांडर की निकल रही कुछ गेज अंदर गेन को रोक दिया दो रन बचाई अपने टीम के लिए बाग कर दो रन पूरे कर दिये यहाँ पर अश्विन और प्रजोत ने दो रन के साथ साथ टोटल आगे बढ़ता हुआ अठारा रन बगर किसी नुकसान पर टॉक जीतकर बल्ले बाजी करने का फैसला किया है और रन बनाने की कोशिश कर रहे हैं और इस मैदान के उपर साथ सत्तर का अकड़ा हर टीम को पहले बल्ले बाजी करती हुए पार करना है फिर एक बार उसी दिशा में फिर वैसा ही रिपले देखिए उसी दर का ये स्टोग खिलाडी वही स्टोग वही बल्ले बाज वही और रन बी वही शायद यहाँ पर थर्ड अमपार के लिए रेफर किया गया है पहला रन तो पूरा हो चुका है दिखाईए देगा जरूर लेके ना तब तक सुनिये दिल की धाड़कान लेके लेके लुट, तक सी बल्दार किया है? और इट इस आ नॉट आउट पोचे अपने घर में पाउचे अपने पॉप एंकरेज में दोनी स्टाइल में रनाउट करना जा गया विरे लेकिन तब तक पहुंचे थे थोड़ा सा लगबगा अंदर आगई वर्ना वाप जाना बने लेकिन प्रयास अच्छा था प्रयास को पूरे मार्क देने पड़ेंगे दो रन के साथ साथ टोटल आगे वड़ता हुआ बीस रन पर बीस रन बने है पहले और में एक चक्का एक चौका लगा था लेकिन उसके बाद अब बड़ी शॉट के अभी भी तलाश जा रही है इस बारिक उसी दिशा में कहला इस बार पॉइंट और गली के बीच में से डीप थार्ड मैंसे खिलाड़े आकर गेन को जब तक फिल्ड करता एक रन और खाते भी टोटल पहुंचे ट्विंटी वन एक किस रन बगर किसी नुकसार पर अच्छी साजेदारी अच्छी गेन बाजी अगर देख की जाए तो तक्षवी क्रिकेटर्स के ओर से देखने को मिले बल्ले बाजी मैदान पर देखे सिवले मीना टेड के प्रारमिक जोड़ी अभी भी ओ ये पूरी तरह से चक्मा दे दिया अंपाइर के बास अपील जोरदार की जा रही है लेकिन अंपाइर तस से मस नहीं वे क्योंकि अंपाइर को पता है ये अपील तो हो नहीं थी इस बाहर हुआ में कहला हुआ स्टोक लेकिन खिलाड़ी के आगे निकला ओ यहाँ पर दो रन और पुरे किये दो रन के साथ साथ टोटल आगे बढ़ता हुआ जो कि तेईस रन साथ और का ये मुकाबला है तो तीसरा और आपको बालिंग पावर प्ले का कमपल्चेशन लेना चाहिए था ओके तो तीसरा और तीसरे और तक आपको पावर प्ले लेना पड़ेगा जिस तरह से आठ और के मुकाबले होते ना वहाँ पर आप चौते और तक ले सकते हैं लेकिन ये साथ और का मुकाबला है तो यहाँ पर निच्ची दूप से तीसरे और तक आपको लेना के अनुमति रहेगी और उसके बाद बैटिंग पावर प्ले का एक और भी बचेगा अब तीन ओर का खेल समप्त हो चुका है और तोटल जो कि बाइस रन स्कोर थे इस रन बगर किसे नुक्सान पर और गिनबाद जिपर ये तिन ये तिन ये गिनबाद जिकले और अंपायर का इचारा बैटिंग पावर प्ले का ओम ओरियर्स पालीम टीम आईए प्लीज ओम ओरियर्स बैटिंग पावर प्ले का इशार अंपायर का आचुका है और गिनबाद जी के लिए ये तिन ये गिनबाद आपको नजर आएंगे दूसरा और शंदर डाला था उन्हों ले वही गिनबाद जी के मोर्जे पर ओ अच्छी गेन तेज रफ्तार वरी अंपायर के पास अपेल की जा रही है कैच आउट के लिए लेकिन अंपायर ने न का रहा है इस अपेल को तेज रफ्तार वाली गेन सिधी निकली विकेट के पर के आथ में बगर किसी रन से बगर किसी नुकसान से अच्छी गेनबाद ही कर रहा है एक एनबाद यतिन पहले ओर के बाद रन बनना थोड़े से कम हो गये है पहले ओर में बारा रन बने थे लेकिन उसके बाद वाफसी करें इस टीम दे बड़ा शॉर्ट कुमार वापर और सीधे उसके हाथ पहले विकेट का बदन अश्वीन को चलता कर दिया यतिन रे झाल दिंग डॉंग पुने टीम के कप्तान आईये प्लीज अपने टीम लिस्ट सब्मिट करें यहापर आईये जल्दी लास्ट काल फाईयो यह अचिके नियार कर लेंकी पुषपरा जाएये नए बल्ले बाद मैधार पर विकेट निकला पहला उसके बाद पुषपरा जाएये एक डॉट गिन के लिए ओ अच्छी गहन पिर एक बार बहुत ही शानदार गिन बादजी पूरी तरह से बान कर रखाई बैटिम पाउपले के ओर बे पूरी तरह से ओम वारियर्स पाली और डिंग डॉंग पुने दोने टिम के कप्ता अंटास के लिए आईये आईये जल्दी ओम वारियर्स पाली और डिंग डॉंग पुने बारबर आपको पुकार दिया जा रहा है आप जल्दी ओम वारियर्स पाली आईये फोटो फोटो शेशन के लिए ओम आरियर्स पाली अच्छी गेंबाजी आपर नजर आते हुई यतिन दौरा अब स्टाइक पर प्रज्वत ओम इस बाहर देखिए विकेट लेकर निकली एगें और एक विकेट प्रारा बिक जोडे इस ओर में वापास टोटल स्कोर बोड स्रिप 24 चोब इस रन वे प्रोश स्टाप प्रोश स्टाइक पर निलेश और गिनबाजी के मोर्चे पर कलपेश गाउंस टीम के ओर से पाच ओर लेकर चार ओर का खेल सबाप्त 24 रन मात्र स्कोर बोड पर दो विकेट के नुकसान पर ओ अच्छी गेन यह चाहिए फिर की गेन बाद जी है यह असानी से आपको रन बनाने नहीं देंगे बड़ी शॉट लगाने नहीं देंगे क्योंकि डेर सारा अनुबव है और इनके कलाई में जाती होई कलपेज गाउस ओ इस बार निच्ची दुरुप से पॉइंट के दिशा में कहला जा रन आउट का कत्रा शायद ओर्थरों हो सकते है दूसरे के लिए पल्टे बहुत ही शानदा रनिंग बेट विकेट जहाँ सिंगल था वा और एक रन कर्च में कर्ची करती हुए एक रन के दो रन के साथ टोटल जो के आगे बड़ता हुआ ट्वेंटी सिक्स चबबिस रन स्कोर बड़ पर दो विकेट गवानि के बाद निलेशा स्टाइक पर ओ ये अल्टी पल्टेवाला स्टोक ये गेन पूरी जाएगी शायद रोकने की कोशिश बेधर इंट फिल्डिंग वाहाँ पर दो रन मिलेंगे और ओत्र हो चुका शायद तिसरे के लिए पल्टेंगे ओ यहाँ पर तिसरा रन भी पूरा होता हुआ तीन रन यहाँ पर और तीन रन के साथ साथ टोटल आगे बढ़ता हुआ ट्वेंटी नाइन उन्तिस रन स्कोरबोड पर पाच्वा ओर है प्राकति पर शायद यह मुकबला लो स्कोरिंग का होगा कम टोटल का होगा क्योंकि इस ओर के बाद 12 गेंदों का खेल और शेश रहेगा यह साथ ओर का यह मुकबला है याने कि जिस्तर से रन बनने चाहेते कल से हमने इस मैदान पर जिस्तर से रन बनते हुए देखे थे वो ऐसे रन बनते हुए नहीं देख रहे हैं दिकाई दे रहे है इस बार लेक्स्टम के उपर ती गेंद शायद अंपायर का इशार अवाइड का बाइच का मिलेगा एक सिंगल कुल मिलेंगे दो रन, दो रन के साथ साथ टोटल 31, 31 रन, दो विकेट के नुकसान पर रन बॉल के आसपास ये टोटल बनता वान अज़र आ रहा है और कर लेंगे गेर पिर एक बार केल दिया, सिंगल जरू निकलेगा, सिंगल के साथ साथ टोटल पहुचा 32, 32 रन, स्कोर बोड पर, दो विकेट गवाने के बाद, अच्छा ओर है कलपिश का, लेकिन फिल्डिंग थोड़ी से खराब रही है ग्राउंड फिल्डिंग में थोड़ा साया पर सुधार लाना पड़ीगा, क्योंकि कवर नहीं होता, त्रो लगाते लगाते यहाँ पर अगर बात की जाए तो पुश पर आज के लिए फुल टास गए, निच्च तरुप से, ये गेन मारने वाली थी, लेकिन आपने उसको जमिन के उपर ड़केला, सिंगल निकला, सिंगल के साथ, टोटल आगे बढ़ता हुआ, थर्टी-्थ्री निलेश, अप्ट स्राइक पर इस बार केल दिया है, क्या वन बाउस निकल सकते हैं, जी नहीं, डिप में केलाडे, बहुती शांदर फिल्डिंग करते हुए एकी रन निकला, और ओवर समाप्त, लगबग होता हुआ, पाच वा, पाच ओर का केल समाप्त, थर्टी-फोर, चोटीस रन, दो विकेट के नुकसाद पर, बारा गेंदों का केल, अभी विशेश आईये, टॉस के लिए, डिंग डॉंग पुने, और ओम वारियर्स पालियम की टेम, आईये, टॉस के लिए, जल्दे ओम वारियर्स पालियम टीम के कप्तान, टॉस के लिए, आईये आखरीब बादो और का खिल बाके है, नितिन आये गेंदाज के लिए, चेरन यहाँ पर, गेंदाज सीद वेर्नेकर और पहली गेंद के उपर चक्का, ओ, इस बार हवा में खेले, विकेट के पर गेंद के लिए, दूसरे टेमें कैच को तब्दिल कर दिया, निलेश वापस सी करते हुए, केमे में, चक्काल लगाने के बार एक और बड़ा शॉट लगाने के कोशिच करे, लेकिन वापस उनको जाना पढ़ रहा है, केमे में, अगला मुकबला डिंग डांग पुने और ओम वारियर्स पालिम के बेच में, तॉस जिता है, ओम वारियर्स पालिम टीम ने और पहले फिल्डिंग करने का फाइसला किया है, निव बैटर दनेश महिदान पर, बायात के बल्ले बाट महिदान में आच चुके है, इस बार उटा कर केला है, सीधा कोमेंटरी बोक्स के उपर से, छेरन के लिए, पिर एक बार उटा दिया, इस बार हवा में गेन है, किलाडी कलबेश गेन के निचे, और एक शांदार कैच, दो चक्के इस ओर में लगे है, लेकिन दो विकेड भी निकले, चक्के के साथ टोटल जो के पहुचा है, 46 पर और 4 विकेड डाउट, 14 विकेड वापस. पिर एक बार इस बार गेन बाध्जी के मॉर्चे पर और निवेट अर्माइदान पर प्रकाश, दो चक्के यहाँ पर लग चुके इस ओर में दो विकेड निकल चुके 46 रन टोटल स्कोर बोड पर पुल्टास गे निजबार सीधा केल दिया कुमार गिंक पहुंचने के कोशिश सिंगल यहाँ पर दूसरे के लिए पढ़ लटना चाह रहे थे लेकिन मना कर दिया एकी रन के उपर इसंटूस सिंगल के साथ टोटल अप पहुंचा 47 साइतालिस रन स्कोर बोड पर सिध्विर्णिक और फिरिक बार ओ आगे जाकर केल दिकी कोशिश अंपायर का इचारा वाइड का हाथा हुआ अतिरिकत सिंगल और अतिरिकत सिंगल के साथ साथ टोटल में बदला टोटल जो की पहुंचा 48 पर 48 लॉस ओफ विकेट शिफ ओर इन प्रोग्रेस चटा ओर है प्रगति पर ओ इस बार आगे निकले दे इस बार मिस फिल्डिक देखने को बिले विकेट की पर के आतों से सिंगल निकला सिंगल के साथ 22 का इचारा अंपायर का आता हुआ टोटल पहुंचा 49 लन 6 ओरों का खेल समापत होता हुआ आकरी 6 गिंदों का खेल बाक्की करते हो कि लगने हमें अगे करते हैं लो करते हैं अखरी ओवर विटु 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 उन्चास पर पहुंचा है अक्रिच्छे गेंदे सब ना गरेंगे पुश पर आज ओ बड़ा शॉर्ट कलपिश के साब दे मिलेगा मात्र सिंगल सिंगल के साथ पचास रन भी आपर शोले मिनाटेट टीम के पुरे होते हुए यहां पर अत्रिक्त खिलाडी बैटे उनको नाम पता नहीं है और जीन खिलाडी उनको नाम हमें पता है हमें भी कंप्यूजन में डाल देते है और इस बार के लिए डिच्च दूरुप से सिंगल जरुन निकलेगा सिंगल से फर्क पड़ेगा लई टोटल पाउचा इक्या वंद रन फिफ्टी वन जब सीद्वेर नेकर गेन बाजी के लिए आये तब नाम पुचा तो उन्होंने नितीन बताया चायद महिद सोच में पड़ा कि मेरी आखे धोका दे गई क्या ओ इस बार मेंने लेकर प्रस्टोक कवर के दिचा में के लावा ये स्टोक गेन लगबक निकल रही है सीवा रेका के बाहर पुच्पर आज के बल्ले से निकल दावा एक शान्दार चौका टोटल पहुंचा पच्पन पर फिफ्टी फाईव पुच्पराज स्ट्राइक पर ओ पिरेक बार कर लेंके गेन पिरेक बार कलपेश नदर आएंगे सिंगल लही मिलेगा वापर सिंगल के साथ टोटल फिप्टी सिक्स अब तक चपन प्रकाश ट्राइक पर ओ इस बार कलाई के सारे केल दे तोड़ से से पलो चुके ड़े आफ्ट्रम के बाहर लेकिन एक ही रन मिलेगा एक रन के साथ साथ टोटल 57 रन पर पहुंचा टीम का इस मैदान पर इस पेज पर पहले बल्ले बाजी करते वक्त साथ सत्तर रन ये प्रेडिक्शन रहता है सत्तर रन आपको जैसे जैसे बनाने पड़ते है आट ओर में और इस बार बड़ा शोट आगया यहाँ पर यह चेरन सीधव अमारे ठीक कोमेंटरी बॉक्स के बगल में चेरन के साथ आखरी गेन के ओपरे लगा चक्का और टोटल पहुंचा आए 63 पर याने के एक फाइटिंग टोटल बन चुका है चाउसाट रन के है आओ शक्ता कर दोटल शक्ता झाल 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 64 runs required to win it here for Takshvi cricketers झाल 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 no runs of the bet, the first over is in progress, Shualim United and Takshvi cricketers fighting it out in the second half of the second day, the first match, Goa police have already entered into the finals with a wonderful performance, first they did with the bet by putting up a good score, in the shSL, okay, centre this game, let's go this foot, the ring, the next one, the hand isат and then进jar इसे बिजुदे इस शुलिम नईटीए तेम धूराल अजी टॉनमें टॉनमें तो विच्वलातु करम सुपडेकर में अभले टॉफी कि बढ़ बोलर वैंसी एच जास जास बाट बेट बटंट इस वे फिफ जुट इस मैं आ ये फिव जिए उन्स फिव पो जे बट अजू अए जान अजून आ एक तो वर इंज है नह प्र इए उल्तिव ओंग पॉर लिए इन्स अूपन एफ ब्ट इनस? we're taken by the same fielder and the same bowler is one for two yi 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 so once again another better comes and goes for the switch it a magnificent beautiful first over taking both these openers out of the contest and after completion of one is one for the loss of two with it so in comes put it back so when she has given them a good starts you will immunited just giving one run so you can imagine in a context of just 64 runs are required and if the polar comes and bowls and picks up too early because both openers are back to the pavilion just considering one run as you said a very good start very good work done by the organizers wonderful they absolutely know how to work on this ground going for that a big shorter in the mid-wicket region square league region so push for I also starts with the door ball Sid Wernicka and Nitin has to do the job here not even a single run of the better from the seven balls that have been bowled by Chile United team both Kumar and Gabby bear went out without troubling the scorers that a single this is the first one of the bed doesn't have the power to go for the forums but will certainly get two runs so first double of the better from a sidda when a cost bet scored moves on to three I push for Raja definitely will be looking to pick a few more wickets oh that's a good shot here look at the power of seed is not only saying that I am a bowler but I can bet well shuffled across on and the offside and picks that on the lakeside too much of power the city when he got is telling that I've seen enough of the bowlers and enough being quiet and now it's time to get a little bit violent a little bit aggressive and a little bit more quick than the bowlers first hands from his side nine runs on the board for the loss of two second or in progress it's again just getting inside part of the bed wanted to go a lofty shorter in that long on the region just getting a single these overs are going to be very crucial this middle phase two two to four five overs how they are going to proceed whether they are going to lose wickets and how the civil united are going to take the chances nicely played carefully played low full-trust ball single should be coming the first over they went for the big shorts thinking that the fielders are inside we have to to get maximum in power play over the bowling power play but they managed to get just a single that to offer the leg by once again straight down the ground just can get a single oh that's single will finish one number two is 12 for two so six two झाल झाल in comes Raku what a bowler he is यह कि देढ पूरिया इस तामी उयुक्ड़ उठ विस मेंगी वे खिर्वी इप्रिटर इवन्यर इन विशेव इन विछैने यह बिवे प्रिस्ट्टेब इम्स्टेश जो कि एग इसके जोगिंग नुटार अज्टार को अगज के इसके लिए जिए बड़ फर तो रूड़ इंगा इस बड़ अज़ के इस ने अवा लिए इन फिल अज जो पुटेटर वज़ इस बिश करू इस बिटाबंगा इस outside the option this is the action that everyone knows that we have seen so many times so many years he is doing this for his team now playing for seo lemme united that's a good child what a switch it is what a dead over the point region filled up for six runs smoked it after the meat of the bed Sid Wernick are looking dangerous at the moment a good science here for the betting team this was a much better well you can see the reaction of missing that wall it was little bit a feeling bad about missing such an opportunity there was a man placed but if he had placed it finer he will have got a boundary racco doesn't have that much of pace that he used to be bowling with I can understand everyone can understand that this is once again this might be a catch fielder coming after that and he takes a good catch and Raku takes a vacator still the betters are not left here from the clutches of Raku Raku comes Raku picks up a vacate and gets its suite rage against a sit rancher झाल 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 च्राव्डन और छाव्ड कर्षा लाध्टे लिमनाट पेकिन इसमैज इंटमस अबैर गानेश गष्ट-्पाइब्ट इस्टाव ट्रॉड कर लुट्र ही तर इसका इस्टीज्टरिंग अगर्णेट्यट्ट इस्टीजबर इस्ट निट्यूर्ध कि अध्वाटी तॉर्यूर in his entire life and this is one more addition to that going, this is very good ball and a very good finish here from Raku bowling almost yorka length outside the off stump and one good over wicket also taken so three wickets down at the score of 21 after three overs and one good over and one good over and one good over three overs gone in comes the new bowler target is 64 runs 21 for three the match is well balanced one or two good overs here for sure United will put little more pressure and little more effort will be required from the battles in comes Dhanesh balls yorka length just outside the off stump so this fourth and fifth over is going to be very very important for sure in fact all the overs but certainly so if they have to take the match into the last over maybe skipping somewhere around 15 to 20 runs then this over number four to five are going to be important in comes Dhanesh goes misses that was almost in the slot and these days nowadays even if the ball is slightly pitched up close to the foot it's considered to be in this slot the way the battles swing the bat in with big power swing it fast swing it hard once again the same shot the same result Dhanesh balls consecutive dot balls here against Ganesh this time three dot balls here from Dhanesh the batter is Ganesh and the bowler is Dhanesh right now he is bowling dot balls and he is becoming more richer Dhanesh another dot ball this has been the same shot that has been tried this time it just came little down the track that was only difference but the result remains the same dot ball four dot balls in a row and I think the bowler has done fabulous job just the last ball it needs to be bowling like this but he gives a six that was a loose ball he cut the pace bowled it slow but bowled it short and a big strike in spite of having four dot balls he goes for the big one gets the big one and at the end of four hours the score is 28 for three the 5 ढ्रेट अजय्ट्य धिन्य वप्र टुमेश्ट किश्य धिस्टेम्ह अरिस 64 अज्च्छीट एफ लुवाइड द्वेंट बनाजिट इनुरोविक 36 ट्रुन्स और स्वार रस ट्वार इन ए्रेटिज्ज अथिस्थ लिवड़ रस लेक्ट टेक्टिज्व है एक ट्रम ट्रुव ट्वार में लेग्ट ट्रुछ लेक्ट सथम्सी ओ उटत्यू कि अच्वेटे कुछी वे गजरेख वे लंस, नहीं लेख़ बंसी वे बोल ऑजिए उन हम लॉज़ इस नहीं लोगेश्याओं, बॉज़ों थे जहाँ वाँ लॉज़ कि लिए वे लॉज़वा kayak वह वर्णटी लॉज़ काल यॉज़ कि इस वे वह बोल में करने हूं व्हास अन्फ़ोर्ष क्वालर्फ जसाओ कई जुट सेंप्ट जात। जुट एंज वघ्ट वार्ष नवीकाई अवाई एक्षाम जब बेज्ट बाइक थैस जूब अजेखनी जब भाई कर प्रिजस्ट कि अलिज कर वार्टेश्ट एंट थूट था! a big momentum big lift in this fifth sixth and seventh over which are very crucial this is once again nicely played and goes towards the fence for four runs just the width given away it was in this slot but he finds the gap easily over the wide long off region fielder so now getting a momentum here big lifter in this over so far eleven runs coming off the three balls calling ashish short of all this might be in the air but might be out of the ground yes it does an expensive over here from fancy raku is telling me what are you doing at this moment so once again goes for the big bigger short just gets a single but i think it's an expensive over this over has gone totally in favor of the betting unit actually cricketers two sixes of one boundary eighteen runs coming of this over so far it's really expensive in this context context of the match going for the switch is straight to the field but they still run for that single and single 19 runs coming off that's this over over number five and at the end of five is five is forty seven for three three झाल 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 17 runs required in 12 balls single will make it 16 off 11 so now the match with that last overcoming of 19 certainly has changed his head and is gone in towards the betting side it's just a matter of 1-6 just like this one, just like this one oh good fielding effort I thought he's going for six runs he has suddenly saved it and put it inside the field of play pulled it back in on time while he was in the air acrobatic save here, applauded by everyone the Sivoli United are still in the race such kind of effort not only lift the supporter but also lift the bowlers this might be a catch and he misses it and the catch taken Dhane strikes, one more wicket going down of Takshavish kirkators and still the match is well on Okay with that one okay with that one okay with that one in comes the new beta Kalpash, the equation still remains the same 15 of 9 15 of 9 and Kalpash coming from Naveli Sakri and performing here for Takshmi cricketers that's a good ball wide ball here signal maybe it was little why we are here giving the commentary from the square region so sometimes difficult for us to gauge it we have to wait for the umpire signal so it means fourteen runs required of nine still the job is a hand the batter was not ready still the job in the hand of the bowler still three balls are left in this over by no means this match is over oh cracking delivery and out out says he was shuffling across he was trapped in front of the vickets and one more vicket going for Dhanesh is picking vickets and he's also keeping his team in the race of quarterfinals so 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 this is so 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 the air this will be an easy catch rocker takes it three wickets in this over from dhanesh and dhanesh i guess has become rich by three wickets so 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 what a performance here from dhanesh still 14 runs are required of seven balls and he will be bowling to get a head trick here he will be bowling to get a head trick gaurish and the better was just standing over there he didn't move at all so it's going to be a dot ball the last ball and that will conclude over number six some magnificent over so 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 far he picks up three wickets and just concedes three runs how worthy in a context like this how crucial is that performance from dhanesh six hours gone by and the score still remains on 50 14 runs required of the last over so crucial meeting here crucial discussion on who is going to bowl this all-important over that six students that was saved at a long off region was the turning point that six could have changed that asking them to less than six that six could have given the hope that we could have changed it down easily for luxury cricketers that six saved five runs for seo lim united that six runs made the save that save made the change of guard from one batsman to the other he loses the wicket of the next ball and from that point onwards the scenario and entire complexion of these first match of the second session of the second day has changed 14 runs that's why filling is very very important it's the matter of small save but it's a bigger save in a situation like this one still 14 runs required of six balls in comes prakash didn't time it well it might be a catch good effort but uh they are certainly are going to uh scamper through for the second ganesh ganesh is the striker ganesh has scored two sixes and one boundary if at all anyone can get this team that should be cricketers then it is ganesh did a mistake and that's the big batter ganesh back to the pelion after getting run out at the non-striker's end so still of four balls are left 11 runs are required so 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 11 of 4 बोल्स, not going to be easy for the new बेटर, Sunil is the बेटर, did not time it, there is a बेटर, and he drops it, this unlucky, he is very unlucky over there, but a run out is on the cars, and one more run out here, they are running helter-skelter, they are running to get themselves out, and they are made a run out here, scapegoats on scapegoats. So 10 runs required of 3 balls, 10 of 3, great come back here from Shulim United, after 19 hours, West Coast of Vence is over, Dhanesh over, and that save was crucial, that was the turning point. This is a very good balling, 8 down, 8 down, and now it's just matter of 10 of 2, that means 1-6 is required here, if there is no 6 over here or a boundary, it's going to be all over for Takshuvi cricketers. Shulim United are going to go into the quarterfinals. This is no timing whatsoever, it might just be single, Raku saves it, and saves the day here, Dhanesh for his team, Shulim United, they are the favorites, just one ball left and 9 runs required, it's not going to happen if there is not a no ball. And I guess that's it, all over, all over here, and Shulim United, congratulations for making a good comeback, it was not a big total there, 4-3 on the board, but the bowling unit of Shulim United, you know.